नमस्कार, आप देख रहे हैं Pahredar Bharat News और इस समय की जो तस्वीरें हैं वो नारायण खेड़ा टंकी धरने की आपको जो तस्वीरें हैं वो दिखा रहे हैं कि 2022 के मुआवजे को लेकर पिछले 10 दिनों से जो किसान हैं वो पानी की टंकी पर चढ़े हुए हैं और उनके समर्थन में सरपंच एसोसिएशन ने ऐलान किया था कि जब तक मुआवजा नहीं आ जाता वो समर्थन में रहेंगे और अनिश्चितकाल भूख हड़ताल करेंगे। और आपको अब सीधी जो अपडेट है वो दे रहे हैं कि लगातार भूख हड़ताल पर बैठे सरपंचों व किसानों की जो तबीयत है वो ढीली हो रही है। अब बात करते हैं हरियाणा की दबंग सरपंच संतोष बेनीवाल की, जो कि हरियाणा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष हैं और दड़बा के सरपंच हैं। अगर संतोष बेनीवाल की बात करें तो ये भूख हड़ताल में बैठने से जो उनका वेट है वो साढ़े चार किलो के तकरीबन जो उनका वेट है वो कम हुआ है और पेट में भी दर्द की जो शिकायत है वो लगातार बढ़ रही है। EyeFlu है वो हो रहा है। लेकिन संतोष बेनीवाल का मीडिया से बात करते यही कहना है कि हौसले बुलंद है, जब तक मुआवजा नहीं आ जाता तब तक वो ऐसे ही अनशन पर रहेंगे और सरकार का विरोध करेंगे। अब बात करते हैं सुभाष कासनिया की। अगर सुभाष कासनिया की बात करें तो उनको भी जो EyeFlu है वो हो रहा है और जो वेट है वो भी उनका ढाई से तीन किलोग्राम के बीच में जो उनका वेट है वो कम हुआ है। और उसके बाद बात करते हैं मांगेराम बेनीवाल की, जो कागदाना से सरपंच प्रतिनिधि हैं, उनको भी EyeFlu है वो हो रहा है और जो वेट है वो सबसे ज्यादा जो वेट कम हुआ है वो मांगेराम बेनीवाल का हुआ है और हौसले बुलंद हैं। कल कागदाना से एक ट्रैक्टरों का जो भारी काफिला है वो भी पहुंचा था, सर उनके समर्थन में कागदाना के किसान पहुंचे थे। कागदाना की जो सरपंच हैं प्रोमिला बेनीवाल वो भी पहुंची थी। और अब बात करते हैं उदयपाल ढिल्लो की। उदयपाल ढिल्लो का भी जो वेट है वो साढ़े तीन किलो जो वेट है वो कम हुआ है और EyeFlu की जो दिक्कत है वो देखी जा रही है। उसके बाद अगर मुकेश की बात करें तो मुकेश का वेट भी चार किलो कम हुआ है। विनोद की बात करें तो सरपंच विनोद का वेट है वो भी तीन किलो कम हुआ है। इसी प्रकार से जो किसानों का जो वेट है वो तीन से चार किलो के बीच में जो किसान भूख हड़ताल पर बैठे हैं उनका वेट है वो कम हुआ है और EyeFlu की जो दिक्कत है वो ज्यादा देखी जा रही है। और उधर कल जैसे प्रशासन के साथ भी किसानों की वार्तालाप थी तो उसमें भी यही एक मेन मुद्दा रहा था कि जो टंकी पर जो किसान है उनका मेडिकल करवाया जाए। लेकिन किसानों की तरफ से यही कहना था कि जो इक्यावन मेंबरी जो कमेटी बनी है उसके बीच में बातचीत करके ये प्रशासन को बताया जाएगा कि उन किसानों का जो मेडिकल है वो किया जाना चाहिए या फिर नहीं। आंदोलन ऐसे ही चलेगा। अब आगे की अपडेट क्या रहती है ये तो समय ही बताएगा कि जो मुआवजा है वो कब आएगा। लेकिन किसानों का यही कहना है कि पहले भी जो मीटिंगें हैं वो हुई हैं, लेकिन वो कुछ असफल होती दिखाई दी हैं। इस बार प्रशासन की तरफ से जो मीटिंग है वो सफल होती दिखाई दी है और मुआवजा आने की संभावना है।